चलिए शुरुआत करते हैं। आज हमारा प्रैक्टिस सेट दो है, ठीक है। आज हम प्रैक्टिस सेट दूसरा सॉल्व करेंगे, ठीक है। अगर आपको कोई भी इंक्वायरी चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। हमारा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है ऊपर, ठीक है। तो चलिए शुरुआत, ये पीडीएफ चाहिए तो आपको ये पीडीएफ भी मिल जाएगी, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के करंट अफेयर्स की सेट नंबर दो, ठीक है। पहला क्वेश्चन है हमारा, माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम ऐप विकसित करने वाला देश का पहला राज्य हाल ही में कौन बना है, ठीक है। तो कौन बना है आपका? महाराष्ट्र। कौन बना है आपका? महाराष्ट्र, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली गगन का उपयोग करके विमान की लैंडिंग कराने वाले देश की पहली एयरलाइन कंपनी कौन बनी है, ठीक है। तो कौन बनी है आपकी? ये बनी है इंडिगो। कौन बनी है? इंडिगो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपनी तरह की अप, पहली जीन बैंक परियोजना को मंजूरी दी है, ठीक है। तो किस राज्य सरकार ने अपनी तरह की पहली जीन बैंक परियोजना को मंजूरी दी है, तो कौन सी है आपकी? महाराष्ट्र ने, ठीक है। किस सरकार ने दी है? महाराष्ट्र सरकार ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हाल ही में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की क्रू में शामिल होने वाली पहली अश्वेत महिला कौन बन गई है, ठीक है। तो कौन बन गई है आपकी? इनकी बात करें तो जेसिका वाटकिंस, ठीक है, जेसिका वाटकिंस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, 28 अप्रैल 2022 को नई दिल्ली में Indian building congress IBC best infrastructure project का पुरस्कार किस परियोजना को प्रदान किया गया है, ठीक है। तो किस परियोजना को प्रदान किया गया है? अगर इसकी बात करें तो ये है अटल टनल को, ठीक है, अटल टनल को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, देश का पहला क्रिप्टो करेंसी बेस्ड कैफे कहाँ खोला गया है, ठीक है। देश का पहला crypto currency based cafe बे, बेस्ड कैफे कहाँ खोला गया है, तो कहाँ खोला गया आपका ये? भोपाल में। कहाँ पर? भोपाल में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, यूनान के हेराक्लियोन में आयोजित आईडब्ल्यूएफ जूनियर विश्व चैंपियन 2022 में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय भारोत्तोलक हाल में कौन बनी है, ठीक है। तो कौन बनी है आपकी ये? हर्षदा, हर्षदा शरद गरुण, ठीक है, हर्षदा शरद गरुण, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। दुनिया की सबसे लंबा कांच ब्रिज 632 मीटर कहाँ बना है, ठीक है। दुनिया का सबसे लंबा कांच ब्रिज 632 मीटर कहाँ बनाया गया है, ठीक है। तो कहाँ बनाया गया है आपका ये? वियतनाम में। कहाँ पर? वियतनाम में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है, ठीक है। तो कौन सा कथन सत्य है आपका?
पहला कथन देखते हैं आपका, यह टूर्नामेंट 24 अप्रैल से 3 मई तक बेंगलुरु में अलग-अलग स्थानों पर आयोजित किया गया, तो ये भी आपका सही है, ठीक है। पदक तालिका में जैन यूनिवर्सिटी ने 20 स्वर्ण पदक के साथ शीर्ष स्थान प्राप्त किया है, तो आपका ये भी सही है, ठीक है। चलिए आगे, लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी 17 स्वर्ण पदकों के साथ दूसरे स्थान पर रही है, तो आपका ये भी सही है, ठीक है। तो आपका ये सारे ऑप्शन सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं आपके। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देश के पहले ग्रीनफील्ड ग्रेन आधारित इथेनॉल प्लांट का शुभारंभ बिहार के किस जिले में किया गया है? ठीक है, तो बिहार के किस जिले में किया गया है आपका? पूर्णिया जिले में। कहाँ पर किया गया है? पूर्णिया जिले में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में डब्ल्यूटीओ के बारहवें मंत्री स्तरीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? ठीक है, तो कहाँ किया गया है आपका ये? ये किया गया है आपका जिनेवा स्विट्जरलैंड में, ठीक है, जिनेवा स्विट्जरलैंड में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में क्वाड लीडर्स शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ किया गया है? ठीक है, तो कहाँ किया गया है आपका ये? टोक्यो में। कहाँ पर किया गया है? टोक्यो में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, हाल ही में हुए नियुक्तियों में कौन सम्मिलित है? ठीक है, हाल ही में जो नियुक्तियां हुई हैं उनमें से किसका संबंध किसके साथ है? ठीक है, मणिका शाह त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री, ये भी सही है आपका, ठीक है। नेक्स्ट, राजीव कुमार भारत के 25वें मुख्य चुनाव आयुक्त, ये भी सही है। मार्कोस जूनियर फिलीपींस के नए राष्ट्रपति, आपका ये भी सही है, ठीक है। तो इसका होगा आपका डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक एवं लेखक के संबंध में कौन सम्मिलित है? ठीक है, तो कौन सम्मिलित है आपका? Rakesh Maria let me stay it now, ठीक है, ये भी सही है। Rasheed Kidwai leaders politicians citizens, ये भी सही है आपका। Prakash Singh the struggle for police reforms in India, आपका ये भी सही है, ठीक। इसका आंसर क्या होगा आपका? डी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, हाल ही में जारी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, तो इसका क्या होगा आपका? रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर्स संस्था द्वारा यह सूचकांक जारी किया जाता है, ठीक है। इस सूचकांक में नॉर्वे, डेनमार्क एवं स्वीडन क्रमशः पहले, दूसरे व तीसरे स्थान पर है। इस सूचकांक में भारत की रैंकिंग पिछले साल के एक सौ बयालीसवें स्थान से गिरकर एक सौ पचासवें स्थान पर आ गई है, ठीक है। तो आपके ये सारे ऑप्शन सही हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अगला।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में प्रारंभ की गई योजनाओं में से कौन सुमोलित है? ठीक है, किससे कौन सी योजना संबंधित है? ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। मुख्यमंत्री मितिन मितान योजना छत्तीसगढ़, ये आपकी सही है। ठीक है, मुख्यमंत्री मितान योजना कहाँ शुरू की गई? छत्तीसगढ़ में। ठीक है, ई अधिगम योजना हरियाणा में शुरू की गई। ठीक है, लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 मध्य प्रदेश, चारा बिजाई योजना हरियाणा में। ठीक है, तो आपके ये चारों सही हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, हरियाणा सरकार ने किस खिलाड़ी के नाम पर पानीपत में स्टेडियम बनाने की घोषणा की है? ठीक है, हरियाणा सरकार ने किस खिलाड़ी के नाम पर पानीपत में स्टेडियम बनाने की घोषणा करी है? तो किसके नाम पर करी है आपकी ये? नीरज चोपड़ा के नाम पर। किसके? नीरज चोपड़ा के नाम पर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, कंचनजंगा पर्वत की चढ़ाई करने के बाद 8000 मीटर से ज़्यादा ऊंची पांच चोटियों को फतह करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई हैं? ठीक है, तो कौन बन गई हैं आपकी ये? प्रियंका मोहिते। कौन बन गई हैं? प्रियंका मोहिते। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत की पहली आदिवासी स्वस्थ वेधशाला बनाने की घोषणा किस राज्य के एसटी और एससी विकास विभाग ने की है? ठीक है, तो किसने करी है आपकी ये? ओडिशा राज्य ने। किसने करी है? ओडिशा राज्य ने। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, Cannes film festival, Cannes film festival के पचहत्तरवें संस्करण में किस देश की कंट्री ऑफ ऑनर का दर्जा दिया गया है? तो ठीक है, किसे दिया गया है आपका ये? भारत को। ठीक है, कांस फिल्म फेस्टिवल में के पिछहत्तरवें संस्करण में किस देश को कंट्री ऑफ द ऑनर का दर्जा दिया गया है? भारत को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, विश्व खाद्य पुरस्कार फाउंडेशन ने विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 में किसे सम्मानित किया है? तो किसे सम्मानित किया है आपका? डॉक्टर सिंथिया रोसेन रोसेनबेक को। ठीक है, रोसेनबेक को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, भारत का पहला फिलोकेमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब एफएसटी कहाँ खोला गया है? ठीक है, तो ये कहाँ खोला गया है आपका? हैदराबाद में। कहाँ पर खोला गया है? हैदराबाद में। ठीक है, भारत का पहला फिलोकेमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब कहाँ खोला गया आपका? हैदराबाद में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्राजील के केल्स केकिसियास डो सुल में हुए चौबीसवें मुख बाधिर ओलंपिक के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, तो कौन सा कथन आपका सत्य है? भारत ने आठ गोल्ड, एक सिल्वर, सात ब्रॉन्ज समेत कुल सोलह मेडल जीते हैं। ठीक है, हरियाणा की दीक्षा डागर ने गोल्फ में स्वर्ण पदक जीता है। ठीक है, ये भी सही है। सुमित दाहिया ने कुश्ती में एक धनुष, श्रीकांत ने निशानेबाजी में स्वर्ण पदक जीता है। ठीक है, तो आपके ये तीनों सही हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दूसरे भारत नॉर्डिक शिखर सम्मेलन 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भाग लिया है। यह शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? ठीक है, तो ये कहाँ किया गया है आपका? कीपोन हेगन में। ठीक है, कीपोन कोपन हेगन में, कहाँ? डेनमार्क में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना सेहत के तहत 100% घरों को कवर करने वाला सांबा जिला किस राज्य का केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? ठीक है, तो कहाँ पर स्थित है आपका ये? जम्मू कश्मीर में। ठीक है, कहाँ पर है आपका ये? जम्मू कश्मीर में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। दिवंगत फोटोग्राफर दानिश सिद्दीकी सहित किन भारतीय पत्रकारों को पुलित्जर पुरस्कार 2022 सम्मानित किया गया है? ठीक है, पुलित्जर पुरस्कार से जो सम्मानित किया गया है, किन भारतीयों को सम्मानित किया गया है अगर उसकी बात करें तो आपका यह है सना इरशद मट्टू, अदनान आबिदी, ठीक है, और अमित दवे, इन सबको पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। 100 अरब डॉलर सालाना आय प्राप्त करने वाली पहली भारतीय कंपनी निम्न में से कौन बन गई है? ठीक है, तो कौन बन गई है इसकी आपकी? रिलायंस इंडस्ट्रीज। कौन बन गई है ये? रिलायंस इंडस्ट्रीज। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। किस केंद्रीय मंत्री ने मई 2022 में उत्तर प्रदेश के रामपुर में रामपुर के पटवाई में देश के पहले अमृत सरोवर का उद्घाटन किया है? ठीक है, किस केंद्रीय मंत्री ने मई 2022 में उत्तर प्रदेश के रामपुर के पटवाई में देश के पहले अमृत सरोवर का उद्घाटन किया है? ठीक है, तो ये कहाँ किया है आपका, किसने किया था? मुख्तार अब्बास नकवी ने। किसने किया था? मुख्तार अब्बास नकवी ने। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किसे टेम्पलटन फाउंडेशन द्वारा टेम्पलटन पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? ठीक है, तो किसे सम्मानित किया गया है आपका?
फ्रैंक बिलजेक को, ठीक है, फ्रैंक बिलजेक को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। हाल ही में हुए निधन एवं उनके संबंधित क्षेत्र के संबंध में कौन सा सुमोलित है? ठीक है, कौन सा सुमोलित है इसकी बात करें तो शेख खलीफा बिन जायद अल नाहयान यूएई की राष्ट्रपति, ठीक है। पंडित शिव कुमार शर्मा संतूर वादक, ठीक है। Toto Wolff formula one driver, ठीक है। तो आपका ये तीनों सही हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। बायोगैस से चलने वाले भारत के पहले ईवी चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? ठीक है, बायोगैस से चलने वाले भारत के पहले ईवी चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन कहाँ किया गया है आपका? मुंबई में। कहाँ पर किया गया है? मुंबई में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में स्पेनिश फुटबॉल लीग का ला लीगा 2022 का खिताब किस टीम ने जीता है? ठीक है, ठीक है, ला लीगा 2022 का खिताब किस टीम ने जीता है? ठीक है, तो किस टीम ने जीता है आपका ये? रियल मैड्रिड ने। किसने जीता है? रियल मैड्रिड ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। भारत सरकार के किस मंत्रालय ने दुनिया के सबसे बड़ी फिल्म पुनरुद्धार परियोजना शुरू की है? ठीक है, किस मंत्रालय ने शुरू करी है ये? इसकी बात करें तो सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने, ठीक है। किसने करी है? सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। निम्नलिखित में से किस कंपनी द्वारा भारत का पहला हाइड्रोजन ईंधन पर आधारित पहला स्वदेशी इलेक्ट्रिक पोत का विकास एवं निर्माण किया जाएगा? ठीक है, तो किसका किया जाएगा, कहाँ पर किया जाएगा, आप किसके द्वारा किया जाएगा? तो ये है आपका कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा, ठीक है। किसके द्वारा? कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। मई 2022 में बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवाती तूफान का नाम आसानी किस देश से, किस देश ने रखा है? ठीक है, मई 2022 में बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवाती तूफान का नाम आसानी किस देश ने रखा है? ठीक है, तो ये किसने रखा है आपका? श्रीलंका ने, ठीक है। किसने रखा है? श्रीलंका ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। फाइजर कंपनी ने एशिया के पहले वैश्विक दवा विकास केंद्र की स्थापना भारत के किस शहर में की है? ठीक है, किस शहर में करी है? तो आपका चेन्नई में। कहाँ पर करी है? चेन्नई में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। किस राज्य में स्थित मागर गांव भारत का पहला शहद वाला गांव बन गया है? ठीक है, किस राज्य में स्थित मागर गांव भारत का पहला शहद वाला गांव बन गया है? ठीक है, तो ये कौन सा है आपका? महाराष्ट्र में, ठीक है। कौन सा गांव है, किस राज्य में है? महाराष्ट्र में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट।
वास्तुकला के क्षेत्र में royal institute of British architects द्वारा रॉयल गोल्ड मेडल 2022 किसे सम्मानित किया गया है? ठीक है, तो किसे सम्मानित किया गया है आपका? बालकृष्ण विठ्ठलदास दोषी को। ठीक है, बालकृष्ण विठ्ठलदास दोषी को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। मई 2022 में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा भारतीय सेना के प्रमुख जनरल मनोज पांडे को किस पदक से सम्मानित किया गया है? ठीक है, तो किस पदक से सम्मानित किया गया है उन्हें? परम विशिष्ट सेवा पदक से। ठीक है, परम विशिष्ट सेवा पदक से। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किसे विशेष बंगला अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया है? ठीक है, तो किसे प्रदान किया गया है आपका ये? ममता बनर्जी को। ठीक है, किसे किया गया है? ममता बनर्जी को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एएसआई द्वारा कहाँ खुदाई के दौरान 5000 साल पुरानी आभूषण बनाने वाली फैक्ट्री खोजी गई है? ठीक है, तो कहाँ खोजी गई है आपकी ये? हड़प्पा में। ठीक है, कहाँ खोजी गई है? हड़प्पा में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। मई 2022 में एप्पल कंपनी को पीछे छोड़कर कौन सी कंपनी दुनिया की सबसे बड़ी मूल्यवान कंपनी बन गई है? ठीक है, तो कौन सी कंपनी बन गई है आपकी ये? सऊदी अरामको। ठीक है, सऊदी अरामको। कौन सी कंपनी बन गई है? सऊदी अरामको। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। मई 2022 में बैंकॉक थाईलैंड में आयोजित थॉमस कप 2022 का खिताब किस देश ने फाइनल में इंडोनेशिया को 3-0 से हराकर पहली बार जीता है? ठीक है, किसने जीता है ये आपका? भारत ने। किसने जीता है? भारत ने। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फोर्ब्स द्वारा मई 2022 में जारी दुनिया के सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ियों की सूची में किस खिलाड़ी ने पहला स्थान हासिल किया है? ठीक है, तो किसने हासिल किया है आपका ये? लियोन मेसी ने। किसने किया है? लियोन मेसी ने। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, किस देश को वर्ष 2022-24 के लिए association of Asian election authorities AAE के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? ठीक है, तो किसे चुना गया है आपका ये? भारत को। किसे चुना गया आपका? भारत को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मई 2022 में कर्मचारियों को सुनिश्चित आय प्रदान करने के लिए पुरानी पेंशन योजना ओपीएस की बहाली को अधिसूचित करने वाला राज्य बन गया है। ठीक है, तो कौन सा बन गया है आपका ये? छत्तीसगढ़। कौन बन गया है? छत्तीसगढ़। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका।
हाल ही में जारी घोषणा के अनुसार कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 से किस खेल को हटा दिया गया है? ठीक है, किस खेल को हटा दिया गया है आपका? तीरंदाजी को, निशानेबाजी को, कुश्ती को, ठीक है, इनको हटा दिया जाने की घोषणा कर दी गई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस राज्य के प्रसिद्ध संगीत वाद्य यंत्र नरसिंह पट्टाई नागस्वरम को जीआई टैग दिया गया है? ठीक है, तो किसे दिया गया है आपका? तमिलनाडु को, ठीक है, किसे दिया गया है आपका? तमिलनाडु को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली बार किस टीम ने इंडियन सुपर लीग ट्रॉफी का खिताब जीता है? ठीक है, पहली बार किसने जीता है? अगर इसकी बात करी जाए तो हैदराबाद एफसी ने। किसने जीता है? हैदराबाद एफसी ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विश्व पैरा एथलेटिक्स ग्रेड प्रिक्स 2022 का आयोजन कहाँ किया गया है, जिसमें भारत आठवें स्थान पर रहा है? ठीक है, तो कहाँ रहा है, किस कौन सा है वो आपका? दुबई यूएई, ठीक है, भारत आठवें स्थान पर रहा है। कहाँ आयोजन हुआ था इसका? दुबई यूएई में, ठीक है। तो चलिए आज का हमारा करंट अफेयर्स का प्रैक्टिस सेट दूसरा सॉल्व हुआ, ठीक है। आपको जल्द ही लेकर आएंगे अगले प्रैक्टिस सेट पर, जब तक के लिए बने रहें आप हमारे साथ, मिलेंगे आपको जल्द ही। धन्यवाद। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें, ठीक है।